Hey friends, welcome back to my channel. आज मैं फिर आई हूँ आपके लिए बहुत ही मज़ेदार वीडियो लेकर, जिसमें मैं आपको बताऊंगी एक ऐसा फेशियल जो सोने से बना नहीं है मगर आपको निखार सोने जैसा देता है। ये नेचुरल चीज़ों से बना है तो हम केमिकल वाली चीज़ों से बच जाते हैं और साथ ही साथ ये इंस्टेंट रिजल्ट देता है, यानी कि ये आपका कॉम्प्लेक्शन फेयर करने में काफ़ी हेल्प करता है, साथ ही साथ आपके चेहरे से दाग धब्बे भी हटाता है और आपके फेस पर ये नेचुरल Glow लाता है और साथ ही साथ ये आपके फेस पर पिंपल होने से भी रोकता है। जी हाँ, बहुत ही कम चीज़ों से हम ये सब चीज़ें पा सकते हैं। तो चलिए ये सब जानने के लिए हम वीडियो शुरू करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, इससे आपका प्यार झलकता है। फेशियल का फर्स्ट स्टेप है क्लिनजिंग। इस क्लिनजिंग को करने के लिए मैंने लिया है रॉ मिल्क यानी कि कच्चा दूध, और इसमें हम कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। अपने आप में ही कच्चा दूध आपके स्किन को क्लिनजिंग तो करता ही है, साथ ही साथ ये आपके स्किन को नरिश करता है, आपके स्किन सेल्स को ठीक करता है और आपके स्किन को नेचुरली मॉइस्चराइज भी करता है। इससे ज़्यादा बेहतरीन और असरदार आपके लिए कोई भी क्लिनजर नहीं है, भले ही आप मार्केट से कोई भी क्लिनजर क्यों ना ले लें, लेकिन ये जो नेचुरल चीज़ है इससे बेस्ट रिजल्ट किसी भी चीज़ का नहीं है आपके चेहरे के लिए। आपने डायरेक्ट रॉ मिल्क लेना है और इसमें कुछ भी ऐड नहीं करना, जस्ट रॉ मिल्क ही लेना है और इससे अच्छी तरह से अपने फेस को क्लीन करना है एक से दो मिनट तक के लिए। आप खुद ही इंस्टेंट रिजल्ट देख सकते हो अपने कॉटन पर। ये फेशियल आपके एक्नी प्योर स्किन को भी रिपेयर करता है और आपके फेस पर इंस्टेंट Glow देता है। चलिए अब बात करते हैं कि हमारे सेकंड स्टेप की, जो कि है स्क्रबिंग। स्क्रबिंग के लिए आपने सबसे पहले लेना है एक चम्मच चीनी और फिर इस एक चम्मच चीनी में आपने ऐड करना है दो चम्मच नींबू का रस और फिर आपने इन दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करना है और फिर अपने फेस पर स्क्रबिंग करना है बहुत ही हल्के हाथों से, at least three to four minute के लिए। आपने हल्के हाथों से अपने चेहरे पर इतनी अच्छी तरह से स्क्रबिंग करनी है कि जो शुगर है वो अब मेल्ट होनी चाहिए। शुगर यानी कि चीनी के जो दाने हैं वो आपकी स्किन को बहुत ही अच्छी तरह से एक्सफोलिएट करते हैं, आपकी स्किन से डेड स्किन सेल्स निकालते हैं। साथ में इसमें हमने जो लेमन डाला है उसमें होता है भरपूर मात्रा में विटामिन सी, जो कि पूरे दिन का मैल निकालने के लिए, कालापन निकालने के लिए बहुत ही अच्छी तरह से काम करता है, एक जादू की तरह काम करता है। ये एक स्टेप भी आपकी स्किन पर एक मैजिक की तरह काम करता है। आपने सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए ही अपने चेहरे को अच्छी तरह से स्क्रब करना है और फिर किसी साफ कॉटन की हेल्प से अपने चेहरे को साफ कर लें।
अब बात करते हैं हमारे फाइनल स्टेप की, जो कि है फेस पैक। इसके लिए सबसे पहले आपने लेना है हल्दी। आपने लेनी है एक चुटकी हल्दी और इसमें फिर ऐड करना है शहद। अप्रॉक्सीमेट आपने एक चम्मच हनी ऐड करनी है। अब आपने इन दोनों चीज़ों को आपस में अच्छी तरह से मिक्स करना है। यूँ तो पहले के दो स्टेप ही आपके चेहरे पर एक मैजिक के जैसे काम कर चुके होंगे, लेकिन अगर हम बात करें कि आपके चेहरे को नेचुरल ग्लो देने की, तो ये फेस पैक वहीं काम करता है। आप देख सकते हैं कि पहले दो स्टेप फॉलो करने के बाद ही खुद ही स्किन कितनी ज़्यादा ग्लो कर रही है। और ये फेस पैक ना कि सिर्फ आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाने में काफ़ी हेल्प करेगा, बल्कि ये आपके स्किन सेल्स को रिपेयर करता है। साथ ही साथ ये आपके पिंपल को भी दूर करता है और आपके स्किन पर खोई हुई चमक को भी वापस लाता है और ये आपकी स्किन पर एक नेचुरल शाइन लाता है। ये एक नेचुरल मॉइस्चराइज़र भी है, या तो फिर आप कह सकते हैं कि ये आपकी स्किन के लिए एक नेचुरल मेडिसिन भी है। 20 मिनट आप इस फेस पैक को लगाने के बाद फिर सिंपल वाटर से वॉश कर लें। एक ही बार में इन तीन स्टेप को फॉलो करने के बाद आप फेशियल का ग्लो अपने फेस पर देख सकते हैं, बिल्कुल सोने जैसा नेचुरल निखार। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त नोटिफिकेशन बेल दबाएं अपडेट्स के लिए। And thank you so much for watching this video. Bye bye.